हेलो बच्चों, वेलकम टू द चैनल। आज हम लोग साइंस का लेसन नंबर वन gravitation स्टार्ट करेंगे। ओके, टेंथ स्टैंडर्ड का फर्स्ट चैप्टर है आपका साइंस वन का। ओके, तो इसमें बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स हैं। Gravitation, Kepler's law, acceleration due to the gravitational force of the earth, free fall, circular motion and centripetal force, Newton's universal law of gravitation and escape velocity. Okay, तो ये सब बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे gravitation के साथ, देखते हैं हम कितना कर सकते हैं एक एक सिटिंग में, ठीक है, उतना ही करेंगे। तो आप, मैं चाहती हूँ आप अच्छे से समझें आप क्या पढ़ रहे हैं। ओके, तो आ, आप मुझे बता, बता सकते हैं कि क्या क्या टाइप्स के फोर्सेस होते हैं? हुँ? हमने पिछले क्लासेस में भी पढ़े हैं, बहुत सारे अलग अलग टाइप के फोर्सेस होते हैं ना। तो ग्रेविटी के बारे में तो आपने सुना ही होगा, हाँ, gravitational force होता है, फिर फ्रिक्शनल force होता है, इलेक्ट्रिकल force होता है, मैग्नेटिक force होता है, टेंशन force होता है। ऐसे बहुत सारे फोर्सेस दुनिया में एक्ट करते हैं हमेशा। ओके, लेकिन ये फोर्सेस के इफेक्ट एक ऑब्जेक्ट में क्या होते हैं, इस force की वजह से ऑब्जेक्ट को क्या होता है, ठीक है। अभी हम देखते हैं, पहली बात तो force क्या होता है। Force होता है एक पुल या तो पुश, है ना। पुश या पुल को, पुल जब आप किसी ऑब्जेक्ट को या तो पुश करोगे या तो पुल करोगे तो that is exerting force on the object. तो उससे ऑब्जेक्ट को क्या होता है, हुँ? कई चीजें होती है इसमें। हम यहाँ कुछ देखते हैं। एक तो है वो शेप चेंज कर देती है या तो साइज चेंज कर देती है। जैसे अगर आप एक बॉल है, अगर उसको आप बॉल को अपने हाथ में लेके स्क्वीज करोगे तो उसका साइज शेप चेंज होता है और साइज भी चेंज हो जाता है। अगर आप एक बलून के अंदर एयर ब्लो करोगे तो एयर के force से वो बलून एक्सपैंड होता है, ठीक है। फिर अगर आप गाड़ी में एक्सेलरेट करोगे तो स्पीड बढ़ जाती है, डिसेलरेट करते हो तो स्पीड कम हो जाती है। फिर अगर आप गाड़ी का force से आप टर्न करोगे तो डायरेक्शन चेंज हो जाती है, या तो अगर आप एक फुटबॉल को किक करोगे एक दूसरे डायरेक्शन में तो डायरेक्शन चेंज हो जाती है, है ना। तो force की वजह से ऑब्जेक्ट्स में बहुत अलग अलग चेंजेस होती है, इफेक्ट्स होती है force की वजह से कोई भी ऑब्जेक्ट पे। तो अलग अलग फोर्सेस हमने अभी देखे जो हमें ऑलरेडी पता है, है ना, जैसे gravitational force, frictional force, electrical force, magnetic force, हाँ, टेंशन ऐसे। तो अभी आपको gravitational force के बारे में क्या पता है? हम सबको पता है कि आइजैक न्यूटन सर ने ग्रेविटी के बारे में हमें बताया है, है ना। लेकिन क्या हुआ था, किस कैसे उनको पता चला था कि ग्रेविटी करके कुछ चीज है? वो स्टोरी भी हमें पता है कि वो कहीं पर पेड़ के नीचे बैठे थे तो कोई एप्पल गिर गया, तो एप्पल सीधा नीचे गिरा, तो उसकी वजह से विचार करने लगे कि ये सीधा कैसे गिरा, टेढ़ा क्यों नहीं गिरा। तो उस बेसिस पे उन्होंने जो रिसर्च किया वो उसकी वजह से आज हमें gravitation के बारे में पता है। ओके, और उनके पहले केपलर करके एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने प्लैनेट के मोशंस के बारे में, आप सोचिए इतने सदियों पहले, मतलब कुछ कई सौ कई सालों पहले कोई साइंटिस्ट ने भी ये डिस्कवर किया, जब उनके पास इतनी सारी टेक्नोलॉजी नहीं थी। तो आज हमारे पास बहुत सारी टेक्नोलॉजी है तो हम बहुत कुछ चीज़ें एंजॉय कर पाते हैं। तो जब टेक्नोलॉजी नहीं थी तब उन्होंने ये सब डिस्कवर किया था, क्या, प्लैनेट्स के जो motion है कैसे होते हैं, क्या है, क्या मतलब अलग अलग फोर्सेस एंड मोशन के बारे में इन्होंने डिस्कवर किया था। जो केपलर ने प्लैनेटरी motion के बारे में कुछ कुछ चीजें डिस्कवर की और उसके ऊपर आइजैक न्यूटन ने और थोड़ा डेवलप किया। ओके, तो अभी Gravitation जो है वो उसमें आइजैक न्यूटन ने क्या डिस्कवर किया, देखो यहाँ पर एक डायग्राम दिखाया, एक अर्थ और एक पेड़ दिखाया है ना। तो अभी उन्होंने देखा कि एप्पल हमेशा सीधा गिरता है, सीधा गिर के किस तरफ, towards the centre of the earth. देखो the direction from the apple on the tree to the center of the earth is the vertical direction at the position of the apple and thus the apple falls vertically downwards. तो अगर आप देखेंगे कि एप्पल जिधर गिरा ना, वो ये जो, ये जो पोर्शन है ये सरफेस से एग्जैक्टली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। ओके, तो आ, हमेशा वो वर्टिकली डाउन ही गिरती है कोई भी object towards the centre of the earth, और जिस पोजीशन में उसके बेसिस में वो परपेंडिकुलर, वो सरफेस से एग्जैक्टली परपेंडिकुलर होती है towards the centre of the earth, it is exactly straight down. Okay, तो वर्टिकली डाउन. तो the figure shows an apple tree on the earth. The force on an apple on the tree is towards the center of the earth. तो एप्पल तो इधर है या इधर जो भी है, ये सबका जो force है, इधर का जो एप्पल है उसका force towards the center of the earth है, along the perpendicular from the position of the position of the apple to the surface of the earth. तो इस सरफेस से हमेशा ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ही रहेगा। The figure also shows the gravitational force between the earth and the moon. ये जो फिगर है देखिए, अब मून भी, मून का डायरेक्शन, gravitational force भी दिखा रहा है। The distances in the figure obviously are not to scale. Now Newton thought that if the force of gravitation acts on apples, क्या वो सोचा कि अगर ये gravitation force एप्पल में एक्ट करता है तो क्या ये उससे भी दूर जो ऑब्जेक्ट है उस पर भी एक्ट करता है क्या, उसका वो क्वेश्चन था। तो उसके बेसिस में उन्होंने कुछ लॉज डेवलप किए थे। ओके, अभी क्या क्या लॉज थे न्यूटन के, न्यूटन के लॉज ऑफ motion क्या क्या थे? एक तो था इनर्शिया। इनर्शिया क्या है, अगर एक ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है या motion पे है तो वो रेस्ट या motion पे कंटिन्यू करेगा till an external force acts on it. मतलब क्या है, सपोज अगर मैं अभी बैठी हूँ, अगर मैं बैठी रहूंगी तो मैं बैठी रहूंगी unless I force myself to get up. तो I am force myself, देखो मैंने क्या बोला, I force myself to get up, मतलब मैं अपने आप को मजबूर कर रही हूँ उठने के लिए, तो I am exerting a force on myself to get up from the chair. So that is inertia. That is, if I keep sitting on the chair, I will keep sitting on the chair unless I exert a force और somebody exerts a force on me to make me get up from there. फिर सेकेंड लॉ क्या बताता है, that F equal to M A, आपको फॉर्मूला पता होगा, force is equal to mass into acceleration. क्या है, कितना force एक ऑब्जेक्ट पे है वो किस पे डिपेंड करता है, ऑब्जेक्ट के मास पे और उसके ऊपर जो एक्सेलरेशन है उसके ऊपर, ठीक है। तो F equal to M A, ठीक है, इसके ऊपर थोड़ा एक्सपैंड होगा आगे। Equal and opposite reaction is the third law. उसका मतलब क्या है कि अगर दो ऑब्जेक्ट्स हैं इधर, ठीक है, अगर ये ऑब्जेक्ट का साइज और शेप और मास सेम है तो जब ये इसको ठोकेगा तो ये उसी इंटेंसिटी से इस बॉल को वापस रिटर्न ठोकेगा, जिससे दोनों का डिस्प्लेसमेंट और force जो भी उसमें जो चेंजेस होगा एग्जैक्टली सेम होगा। लेकिन अगर इनमें डिफरेंस है, ये लाइट है ये हैवी है, तो चाहे वो मैग्नीट्यूड एंड मैग्नीट्यूड सेम है Force का, डायरेक्शन ऑपोजिट है, लेकिन शायद ये अगर एक, एक मीटर इस साइड गया तो ये पूरा एक मीटर इस साइड नहीं जाएगा, क्योंकि इसके वेट के ऊपर भी डिपेंड करता है, ओके, इसके मास के ऊपर भी डिपेंड करता है। लेकिन जो Force उसने एक्सर्ट किया return, that will be exactly equal to what this one exerted on this. A, अगर ये ए है और ये बी है, तो ए ने बी पे जितना Force एक्सर्ट किया, हाँ, वो एग्जैक्टली उतना ही Force इस पे भी एक्सर्ट करेगा, लेकिन डायरेक्शन विल बी ऑपोजिट। ये इस तरफ जाएगा तो ये इस तरफ जाएगा। Okay, so force and motion के बारे में अभी हम देखते हैं। We have seen that a force is necessary to change the speed as well as the direction of an object, है ना। जो Force का जो इफेक्ट है ऑब्जेक्ट में क्या है, changes the speed as well as the direction. Direction भी चेंज करता है और स्पीड भी चेंज करता है, है कि नहीं। तो अभी यहाँ देखिए, ये है अपने, अ, सर आइजैक न्यूटन के बारे में, जैसे मैंने आपको कत-, बताया था, उन्होंने केपलर के लॉस पे और थोड़ा रिसर्च करके उसको, अ, हमें बहुत कुछ बताया उससे एडिशनल, ठीक है। तो इन्होंने एक बुक लिखी थी प्रिंसिपिया, ठीक है। उसके पहले केपलर ने तीन लॉज बताए थे describing the planetary motion. Hmm? However, the reason why planets move in the way described by Kepler's law was not known. क्यों ये ऐसे होते थे वो पता नहीं था। Newton with his theory of gravity mathematically derived Kepler's law. तो अभी न्यूटन ने क्या किया, ये जो उनको पता नहीं थी वो उन्होंने क्या ये, अ, अपने लॉ ऑफ ग्रेविटी से एक्सप्लेन करके बताया मैथमेटिकली। और, और भी उन्होंने कुछ कुछ एरियाज में किया है, आप ये पढ़ के उसको निकाल लीजिए। अभी हम circular motion and Centripetal force के बारे में देखते हैं। Circular motion क्या होता है? जो गोल मोशन होता है उसे Circular motion कहते हैं, है कि नहीं। अभी अगर आपने एक, अ, स्ट्रिंग में एक पत्थर, अ, बाँध के इसको घुमाओगे तो क्या मोशन मिलता है हमें? Circular motion मिलता है। जैसा फैन का मिलता है हमको, फैन, साइकिल का व्हील का, ये सब Circular motion है ना। तो जब तक, कब तक वो Circular motion चलता रहेगा? जब तक एक Force उस पर एक्ट कर रहा है। Are you applying any force on the stone when you are rotating, है ना? आप कर रहे हो ना, आपके हाथ से आप एक Force अप्लाई कर रहे हो, है ना। तो आप कैसे उस Force को, अ, कैसे उसका रोटेशन स्टॉप, स्टॉप करोगे? By stopping the rotation. How? By stopping your hand, है ना। तो उससे स्टोन को क्या होगा, स्टोन या तो स्लिंग में है तो वो एक डायरेक्शन में निकल के चला जाएगा या तो वो नीचे गिर जाएगा, है कि नहीं। तो जब तक we are holding the string we are pulling the stone towards us, ठीक है। जब तक हम स्टोन को अपने, अ, पकड़, स्ट्रिंग को पकड़ के रखे तो हम लोग स्टोन को अपनी ओर खींच रहे हैं, है ना। तो टू किधर खींच रहे हैं? अब जैसे आप अपना हाथ घुमा के देखिए तो किस तरफ अपने ओर खींच रहे हैं ना, अपने ओर सेंटर की तरफ, टुवर्ड्स द सेंटर। आप जो सर्कल बना रहे हो उसके सेंटर की तरफ you are dragging the, uh, wire continuously, तब तक वो गोल गोल घूमता रहता है। The force stops acting if you release the string. जैसे आप स्ट्रिंग रिलीज करोगे तो Force will stop acting. तो क्या होगा, stone will either fly off along a straight line which is the tangent to the circle. हमेशा एक परपेंडिकुलर, जिस पॉइंट से ये रिलीज होगा वो it will be exactly perpendicular to the centre. कोई भी आप यहाँ से ऐसे ले लोगे तो it will be perpendicular, यहाँ से ऐसे ले लोगे तो it will be perpendicular, tangent में, यानी कि ये सर्कल के एज से it will fly off straight in a perpendicular way. हाँ, तो because that is the direction of its velocity, तो वो इंस्टेंट ऑफ टाइम में जब आपने रिलीज किया उसका वेलोसिटी उस डायरेक्शन में था, ठीक है। अगर आपने इधर रिलीज किया होता तो इधर की तरफ परपेंडिकुलर निकल जाता था, इधर किया होता तो इधर निकल जाता, तो इस पोजीशन में उसका वेलोसिटी इस तरफ था, इसलिए वो उधर निकल गया, ठीक है। तो a force acts on any object moving along a circle it, and it is directed towards the centre of the circle. याद रखिए सेंट्रीपीटल जो फोर्स है उसमें ही आपको आंसर मिलेगा। सेंट्रीपीटल मतलब towards the centre, sentry, okay. तो टुवर्ड्स द सेंटर जो फोर्स एक्ट करता है उसे कहते हैं centripetal force, okay. A force acts on any object moving along a circle and it is directed towards the centre of the circle. This is called the centripetal force. ये फोर्स की वजह से ही वो stone is continually, continually moving around in the circle. The moment you stop, the stone will fly off or fall down. Okay, you know that the moon, which is a natural satellite of the earth, goes round it in a definite orbit, है ना। मून हम डेली देखते हैं ना मून को, जब जब तक दिखता है, मतलब जब फुल मून आती है तो हम कैसे देखते हैं, it is always going around an orbit around the earth and it is a natural satellite. हम the direction of motion of the moon as well as its speed constantly changes during this motion, है ना। Do you think some force is constantly acting on the moon? कुछ फोर्स उस पर एक्ट कर रही है क्या? आपको क्या लगता है अगर वो अर्थ के, अगर मून अर्थ की चारों तरफ चक्कर काट रहा है, मतलब आपको क्या लगता है, अभी हमने Centripetal force के बारे में पढ़ा, उसके बेसिस में आपको क्या लगता है, is some force also acting on the moon because of which it is going round and round the earth, है कि नहीं? So how would its, what must be the direction of this force and how would its motion have been no, been if no such force acted on it? Do the other planets in the solar system revolve around the sun in a similar fashion? Is a similar force acting on them? What must be its direction? तो हमने जो Centripetal force के हिसाब से हमने पढ़ा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मून को अर्थ के अराउंड Circular motion करना है तो that is some force acting on the moon also. Hmm? It is clear that the moon, for the moon to go around the earth, there must be a force which is exerted on the moon, है कि नहीं? And this force must be exerted by what? By the earth. अभी आप जब स्टोन घुमा रहे थे तो कौन उसके ऊपर फोर्स एक्सर्ट कर रहा था? आप एक्सर्ट कर रहे थे, ठीक है। अगर सपोज ये मून होता और ये अर्थ है तो ये मून क्यों घूम रहा है? Because the earth is exerting a force on the moon, that's why the moon is rotating around the earth, ठीक है। Similarly the sun must be attracting the planets including the earth towards itself. हमें पता है प्लैनेट्स का motion किसके अराउंड है? अराउंड द सन। क्यों अराउंड द सन है? क्योंकि कुछ फोर्स उसको अराउंड उसके चारों तरफ ही घुमाता जा रहा है। There is some force that is making it to rotate around the sun. That is, this is the centripetal force that is pulling the Object but in a definite way. जब तक वो Force है, अभी जैसे हमारा जो gravitational force है अर्थ का, that is making the moon to move around it in a circular way in a definite orbit every day without falling, है कि नहीं? अगर वो Force निकल गया तो it will either it will fly off in a tangent और it just go into the universe wherever, but there is a force acting on the moon from the earth because of which it is orbiting the earth in a circular motion. ठीक है, तो ये हो गया आपका Centripetal force. अभी Kepler's law क्या है? Kepler's law, planetary motion had been observed by astronomers since ancient times. तो बहुत पहले से ही एस्ट्रोनॉमी की बहुत सारी चर्चा होती थी, है ना, सबको पता था तारे हैं, प्लैनेट्स हैं, है ना, बहुत एंशिएंट, मतलब हजारों साल पहले से सबको पता है। तो गैलीलियो के पहले all observation of the planets positions were made with naked eye. उसके गैलीलियो ने टेलीस्कोप बनाया, उसके पहले कैसे ऑब्जर्व करते थे सब लोग? बस डायरेक्टली तारे देख के ऑब्जर्व करते थे, क्योंकि वो टाइम में आर्टिफिशियल लाइट नहीं था, तो तारे बहुत क्लियरली दिखाई भी देते थे, है ना। तो वो उस बेसिस में ऑब्जर्वेशन करते थे और पिक्चर, पिक्चर डायग्राम बना के डेली वो लोग ऑब्जर्व करते थे पोजीशन क्या है। उनके पास ज्योमेट्री मैथमेटिक्स तो था ही, तो उसके बेसिस में वो लोग पोजीशन कैलकुलेट करके बहुत सारी डेटा निकाली है। लेकिन सिक्सटीन सेंचुरी से तक बहुत सारे डेटा अवेलेबल हो चुका था, तो जोहानस केपलर ने ये सब डेटा को स्टडी किया और फिर क्या नोटिस किया कि motion of planets follow certain laws. जो प्लैनेट का जो motion है around the sun, around the sun, there is a certain law, मतलब it is not randomly moving around the sun. ऐसे नहीं कि ये एक को उस दिन मन किया आज मैं थोड़ा और दूर जाके आता हूँ या मैं थोड़ा सन के पास जाके टच करके देखता हूँ कैसा, नहीं, ऐसा नहीं। There was a certain law that all these planets were following, क्योंकि देयर वाज सम यूनिफॉर्मिटी। ये एक और चीज क्या दिखाता है कि किसी इंटेलिजेंट बीइंग ने ये दुनिया को बनाई है जिसने ये सब लॉज ऑफ motion डाल दिए हैं दुनिया में, जिसकी वजह से दुनिया इतनी ऑर्डर में चल रही है। It is not random, किसी डिजाइनर ने बनाई है। ये ऐसे बोलना हो जाएगा कि ये रैंडमली हुआ, कैसे बोलना हो जाएगा? जैसे कि आपका जो फोन है, आपके हाथ में जो स्मार्टफोन है, वो कोई जंक यार्ड में अपने आप ही बन गया, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं ना, किसी ने इंटेलिजेंटली वो स्मार्टफोन डिजाइन किया, इसलिए आप इसको यूज कर पाते हो और this in usable form. Similarly ये जो प्लैनेट्स है और उनके जो motion है, सम इंटेलिजेंट पर्सन, हम क्या बोलते हैं, इट इज गॉड हिमसेल्फ, जिन्होंने ये चीजें अपनी बुद्धि से बनाई है और उनको अंतरिक्ष में डाल दिया है, उससे जिसकी वजह से वो अपने हिसाब से चलते रहते हैं डे बाय डे। तो केपलर ने कुछ लॉज बताए, हम यहाँ देखते हैं। अभी ये एक एलिप्स के बारे में दिखा है। Do you know an ellipse is a curve obtained when a cone is cut by an inclined plane. देख रहे हैं कि एलिप्स के सर्कल नहीं है, ellipse is not a circle. Okay, तो आप कोन को जब आप ऐसे कट करोगे कोई इंक्लाइन प्लेन में, not in the straight plane, incline plane में कट करोगे तो आपको एलिप्स मिलता है।
अगर आप स्ट्रेट प्लेन में कट करोगे तो सर्कल मिल जाएगा। हाँ, it has two focal points. अभी देखिए ये एलिप्स का आपने अगर सेंटर निकाला, ठीक है, ये है सेंटर, इसके ना ये एलिप्स के दो फोकल पॉइंट होते हैं, ठीक है। क्या है? The sum of the distances of the two focal points from every point on the curve is constant. इसका मतलब है कि अगर ये F1 और F2 है, हम्म, तो अगर A, B, C कोई पॉइंट्स है इसके एलिप्स में, तो कोई भी दो जगह से आप कैलकुलेट करोगे इस टुवर्ड्स दिस फोकल पॉइंट, उसका सबका towards these two focal points the points will be same. जैसे, uh, मेजरमेंट विल बी सेम, जैसे A F one plus A F two will be equal to कोई और दूसरा पॉइंट ले लो, B F one plus B F two, C F one plus C F two. अगर यहाँ पर आपने डी बनाया होता तो अगर आप इसको इधर ज्वाइन करते थे D F one plus D F two भी इक्वल टू होता था। ओके, तो इसका ये एक लॉ एक है एलिप्स का, एक दो फोकल पॉइंट होते हैं और दोनों फोकल पॉइंट से इस एलिप्स के कोई भी पॉइंट से आप लोगे, दोनों फोकल पॉइंट की तरफ डिस्टेंस कोई भी पॉइंट से विल बी द सेम। ठीक है, तो केपलर का फर्स्ट लॉ क्या बोलता है? The orbit of a planet is an ellipse with the sun at one of the foci. अभी आपको ये भी पता है कि जो प्लैनेट जो सन के चक्कर काटते हैं, the, uh, the orbit is not circular, it is elliptical, है ना, जानते हैं ना, it is not a circular orbit, it is an elliptical orbit. तो the, the orbit of a planet is an ellipse with the sun at one. अभी ये जो फोसाई हमने देखा था, अभी ये एलिप्स है, तो ये क्या बोल रहा है, ये हम सपोज ये एक प्लैनेट है तो सन इन दोनों में से कोई एक फोसाई में है, okay, with the sun at one of the foci obviously, ठीक है, एक ही सन है हमारे पास। तो फिगर 1.4 shows the elliptical orbit of a planet. ये प्लैनेट है, it is moving around the sun. The position of the sun is indicated by S. Okay, तो क्या, तो अभी देखो केपलर का सेकेंड लॉ, लॉ क्या बताता है, the line joining the planet and the sun. अभी देखो ये line joining the planet and the sun, हाँ, and the sun sweeps equal areas in equal intervals of time. इसका मतलब क्या है, अगर वो इधर है, अभी सपोज ये प्लैनेट इधर से इधर ए टू बी पहुँचा, तो इधर जो टाइम लगा वही सेम टाइम उसको सी टू डी जाने में भी लगेगा, वही सेम टाइम उसको ई टू एफ जाने में भी लगेगा। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि इसका तो ज्यादा एरिया है, हम्म, लेकिन ये तो कम है, ये तो कम है, लेकिन ये एलिप्टिकल है, आपको ये भूलना नहीं है। जैसे हमने ये इस फिगर में देखा था कि ये इसका फंडा कैसा है, मतलब ये क्या है, एलिप्टिकल में जो फोसाई से जो आप डिस्टेंस लोगे तो सर्टेन इंटरवल्स में सेम है। तो A B and C D are distances covered by the planet in equal time, ठीक है। ए बी और सी डी जो डिस्टेंस कवर हो रहा है वो इक्वल टाइम में कवर हो रहा है, ठीक है।
Uh, the positions of the planet starting from A and C are shown by B and D respectively. तो E F B जो कवर करेगा it will be in the same time. तो अब अगर इधर आ गया और इधर से आप लाइन खींचोगे तो जो distance it will take from इधर टू इधर करना वही सेम इधर से इधर जो है वो सेम ही टाइम लेगा। ओके, तो फर्स्ट लॉ क्या था? The orbit of a planet is an ellipse with the sun at one of the foci. Second law क्या है? The line joining the planet and the sun sweeps equal areas. मतलब ये जो इतना जो ये इतना से ये जो स्वीप्स इक्वल एरिया, बट देखो आप ये एक बात याद रखना कि इधर इतना ज्यादा क्यों है, क्योंकि it is closer to this foci. जितना वो दूर जाएगा उतना आपको ये एरिया, एरिया विल बी सेम। ये जो टोटल ट्रायंगुलर एरिया आपको दिख रहा है ना, ये एरिया भी सेम ही होगा आपको, चाहे वो अलग अलग ट्रायंगल के शेप दिख रहे होंगे, this area, this area and this area is the same. Okay, and the time taken to travel from one point to the other, from here to here in that period of time will be the same. Okay, तो A B, uh, okay, the straight lines A S and C S sweep equal area in equal intervals of time. जित अगर 10 सेकंड में इसने, अ, या तो 10 मिनट में उसने यहाँ से यहाँ जो लिया वही टाइम उतना ही जग, उतना ही जगह वो इधर से इधर जाने में भी लेगा, 10 मिनट में उतना ही जगह कवर कर पाएगा। ओके, फिर थर्ड लॉ क्या है? The square of its period of revolution around the sun is directly proportional to the cube, sorry, the square of its period of revolution कितना, सपोज ये इधर है, इसको जो पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन सपोज हम लेते हैं टी, ठीक है। If R is the average distance of the planet from the sun, suppose ये जो एवरेज डिस्टेंस है, अभी हम इसको एक पर्टिकुलर डिस्टेंस, हमको तीन चार डिस्टेंस लेके उसके एवरेज निकालनी पड़ेगी। तो if R is the average distance of the planet from the sun and T is the period of revolution, then क्या बोल रहा है, period of revolution square is proportional to the distance cubed. ठीक है, ये फॉर्मूला आपको बेसिकली बस याद रखना है। T square is proportional to R cube, ये क्या है, T is the period of revolution, कितना वो रेवोल्यूशन का पीरियड क्या है वो it is denoted by T. तो टी स्क्वायर मतलब दो गुना is proportional to distance cubed, ठीक है। तो T square is proportional to R cube. तो अगर आप इसको प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट निकालोगे तो ये के डाला, तो केपलर का के डाला है, ओके। तो T square upon R cube equal to K. तो Kepler obtained this law simply from the study of the positions of planets obtained by regular observation. He had no explanation as to why planets obey this laws. उन्होंने ये लॉस तो निकाले लेकिन उनको ये नहीं पता था कि प्लैनेट्स ये लॉज ओबे क्यों कर रहे हैं। अब ये न्यूटन ने ये समझाया, तो हम उसका देखते हैं कि न्यूटन ने हमको क्या बताया। Okay, Newton's universal law of gravitation. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है, देखो, if the area E S F in figure 1.4 is equal to area A S B, what will you infer about E F? क्या बोल रहा है, if area E S F in and A S B are same, यानी कि अगर E S F and A S B are the same then what can you conclude about E F? E F के बारे में आप क्या बता सकते हो? ये बता सकते हो कि time taken to travel from E to F will be equal to time taken to travel from A to B, है ना। हमने पढ़ा था ना कि जो ये ये टाइम, जितना टाइम में इतना डिस्टेंस कवर करेगा उतना ही डिस्टेंस इसमें भी कवर करेगा, उतना ही डिस्टेंस इसमें भी कवर करेगा। तो क्वेश्चन ये है कि अगर ये दो ट्रायंगल्स का एरिया सेम है तो आप ई एफ के बारे में क्या बता सकते हो कि ई एफ को ट्रैवल करने में जितना टाइम लगेगा उतना ही टाइम ए टू बी को ट्रैवल करने में भी लगेगा। So time taken to travel from E to F equal to time taken to travel from A to B. Okay, now Newton's universal law of gravitation. ठीक है, all the above considerations including Kepler's laws led Newton to formulate his theory of universal gravity. अभी इसके बेसिस में उन्होंने थियोरी ऑफ यूनिवर्सल ग्रेविटी के ऊपर फॉर्मुलेट किया, को फॉर्मुलेट किया। अकॉर्डिंग टू दिस थियोरी, इस थियोरी के हिसाब से यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation के हिसाब से क्या है, every object in the universe attracts every other object with a definite force. कोई यूनिवर्स की किधर भी कोई भी आप पार्ट में ले लो तो दो ऑब्जेक्ट्स यूनिवर्स में किधर भी हो तो they attract each other with a definite force. ठीक है, दोनों कोई भी ऑब्जेक्ट के बीच में, दो यूनिवर्स में कोई भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में there is exist, there exist a force and this force is directly proportional to the product of the masses of the two objects. ये जो Force है किससे प्रोपोर्शनल है, directly proportional to what, to the product of the masses of the two objects. मतलब अगर एक का मास एम वन है और दूसरे का मास एम टू है तो M one into M two, it is directly proportional. तो एक तो यूनिवर्स के सारे ऑब्जेक्ट्स के बीच में एक Force है and what, what is it proportional to, this force is directly proportional to the product of the masses of the two objects and एक तो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल, दूसरा inversely proportional to the square of the distance between them. उनके बीच में देखो यूनिवर्स तो एक तो कई मिलियंस ऑफ माइल्स दूर होगा, एक तो, अ, कुछ में भी दस मीटर दूर होगा, कुछ एक मीटर दूर होगा, लेकिन सब ऑब्जेक्ट के बीच में कुछ Force एग्जिस्ट करता है। एंड ये दोनों, जैसे यहाँ पर एक फिगर दिखा है, ये दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में एक Force है ना, कोई भी यूनिवर्स में कितनी भी दूर हो सकती है, लेकिन there is, there exist a force between any two objects in the universe and the that force is directly proportional to the product of the masses, यानी कि m1 into m2 and inversely proportional, यानी कि divided by the distance square between them. ठीक है, तो आपको इस, इसके जो ये थियोरी के बेसिस में आपको क्या फॉर्मूला मिलता है कि F force is proportional to mass of the two objects divided by the distance square. अगर आप ये प्रोपोर्शनल साइन निकालोगे तो आपको कांस्टेंट डालना पड़ेगा, जिसको हम यहाँ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी बोलेंगे। ओके, तो F is proportional to M one M two upon D square और F equal to G M one M two upon D square. तो here G is the constant of proportionality called the universal gravitational constant और इसका एक वैल्यू है, क्या है, six point six seven three into ten to the power minus eleven newton metre square K G square पर के जी स्क्वायर। तो ये, ये this is standard, okay, usually sums में दिया रहता है जी का वैल्यू, तो अगर नहीं है तो भी आपको हमेशा याद रहना चाहिए कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का value capital G is six point six seven three into ten to the power minus eleven newton metre square पर kg square. तो क्या है formula? F equal to G M one M two upon D square. तो कोई भी ऑब्जेक्ट यूनिवर्स में कहीं पर भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो Force है उसका आपको निकाल, Force निकालने के लिए क्या आपको फॉर्मूला चाहिए? F equal to G M one M two upon D square. Okay, see, uh, this is also called the universal gravitational constant. The above law means that if the mass of one object is doubled, तो अभी सपोज इसमें से एक ऑब्जेक्ट का मास अगर डबल कर दिया तो उसके बीच में का Force भी डबल हो जाएगा। ओके, सपोज ये एम वन था, इसको टू एम वन कर दिया तो इसके बीच में जो Force है वो भी डबल हो जाएगा। और डिस्टेंस डबल किया तो Force डिक्रीजेस, जितना अगर आप डिस्टेंस दूर करोगे उतना Force कम होता रहता है कि नहीं। जो दूर जो तारे हैं उसमें और आपके बीच में भी कुछ Force एग्जिस्ट करता है, लेकिन वो बहुत ही कम है क्योंकि उतना ज्यादा डिस्टेंस है। ओके, तो if the two bodies are spherical the direction of the force is always along the line joining the centres of the two bodies. अगर गोल बॉडीज है तो उसके एकदम सेंटर से वो लाइन जाएगा, हाँ, and, uh, and the distance between the centre is taken to be d. In case the bodies are not spherical, अगर गोल ऑब्जेक्ट्स नहीं है तो और इरेगुलर शेप है तो direction is along the line joining the centres of mass. इसका जो मास का जो सेंटर है, सपोज इसका कुछ और शेप होता है तो इसका जो मास का सेंटर है उसके बीच में जो डिस्टेंस है that is taken. Okay, now from equation 2 it can be seen that the value of G is a gravitational force acting between two unit masses kept at a unit distance away from each other. Thus, in SI units, the value of G is equal to the gravitational force between two masses of 1 kg kept 1 meter apart. ये स्टैंडर्ड जो निकालने के लिए किया है उसके बेसिस में G आता है 6.673 into ten to the power minus eleven newton meter square per kg square. ठीक है, तो अभी आपको show that in SI units the unit of G in is Newton meter square per kg square. The value of G was first exponentially measured by Henry. तो अभी आप यहाँ देखिए F equal to G M one M two upon D square है कि नहीं। तो G का तो कोई, ये तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है तो इसका कोई यूनिट नहीं रहता। फिर मास का यूनिट क्या है, केजी, दूसरे मास का यूनिट भी केजी है, है ना, और डिस्टेंस का यूनिट मीटर है तो मीटर स्क्वायर। तो, तो क्या मिलेगा आपको, G equal to F into M square. ये अभी ऊपर चला गया, देखो मैंने G को निकाला है, G का हमको निकालना है ना यूनिट, तो हमने G इधर ले लिया और F को इधर ले लिया, तो F into metre square upon K G square, तो F metre square पर के जी स्क्वायर। और F, F का क्या है, न्यूटन है ना, Force को हम न्यूटन में बताते हो तो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, ऐसे आप प्रूव कर सकते हो। ओके, ठीक है। Now the, the centre of mass of an object, हाँ, is the, is the point inside और outside the object at which the total mass of the object can be assumed to be concentrated. जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट का शेप अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हो क्या इसका सेंटर ऑफ मास एकदम सेंटर में है? नहीं बोल सकते ना। तो ये इसके शेप के ऊपर डिपेंड करता है कि इसका सेंटर और टोटल मास किधर कॉन्सेंट्रेटेड होएगा, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, we don't know, depends on the ऑब्जेक्ट का शेप एंड साइज। तो centre of a mass of a spherical object having uniform density is at the geometrical centre, ठीक है। अगर एकदम प्रॉपर स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है तो हमको ऑटोमेटिकली पता है कि वो सेंटर में ही होगा, लेकिन अगर नॉन ज्योमेट्रिक ऑब्जेक्ट है तो उसका centre of mass is, is at which the is the point inside और outside the object which the total mass, जहां पर टोटल मास कॉन्सेंट्रेटेड है that will be its centre of mass. Okay, Um, why did Newton assume inverse square dependence on distance in his law of gravitation? ये जो upon F equal to G M1 M2 upon D square है, उन्होंने वो इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी क्यों यूज किया? हाँ, इसमें उनको केपलर के थर्ड लॉ की मदद मिली थी। तो यूनिफॉर्म, इसमें अभी हम देखेंगे यूनिफॉर्म Circular Motion या मैग्नीट्यूड ऑफ Centripetal force. अभी हमने Centripetal force क्या है तो देख लिया है ना, तो अभी एक ये डिराइव किया है ना कि F को उन्होंने किस बेसिस में इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी टू डिस्टेंस किया था। तो consider an object moving in a circle with constant speed, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट को कंसिडर करिए एक, एक सर्कल में कांस्टेंट स्पीड के साथ रोटेट कर रहा है। We have seen earlier that such a motion is possible only when the object is constantly acted upon by a force directed towards the center of the circle. अभी ऑब्वियसली इसके ऊपर ये जो ऑब्जेक्ट इधर है इसके ऊपर इसकी वजह से कुछ फोर्स है जिसकी वजह से वो इसके चारों तरफ घूम रहा है, है कि नहीं, हमने Centripetal force में देखा था। ये है आपका Centripetal force. If m is the mass of the object, अगर m ऑब्जेक्ट का मास है, हाँ, v इसका वेलोसिटी है, स्पीड है, r इसका रेडियस है, ठीक है, then it can be shown that this force is equal to F equal to M V square upon R. तो आपको ये फॉर्मूला अभी मिलता है, ठीक है। तो कैसे दिखाओगे, ठीक है, if a planet is revolving around the sun in a circular motion, ठीक है, ये सपोज सन है और ये आपका एक प्लैनेट है, ठीक है, then the Centripetal force acting on the planet toward the sun must be F equal to M V square upon R इस बेसिस में, ठीक है। तो where m is the mass of the planet, v is the speed and r is the distance from the sun. Now the speed of the planet can be expressed in terms of the period of revolution t, है ना, हमने देखा था कैसे period of revolution हमने वो Kepler's law में देखे थे, ठीक है। तो अगर t is the period of revolution तो the distance travelled by the planet in one revolution, ठीक है, अगर ये है एक रेवोल्यूशन में ये प्लैनेट ने कितना डिस्टेंस कवर किया, is equal to the perimeter of the orbit. Perimeter क्या है, टू पाई आर, ठीक है। तो T, T will be equal to the distance travelled by the planet in one revolution, ठीक है, is equal to the perimeter of the orbit which is two pi R. तो v इक्वल टू हमको पता है speed equal to distance upon time, है ना। तो अब इसमें आप डालोगे तो डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया है, perimeter two pi R upon time taken T, है ना। तो v इक्वल टू क्या हो जाता है, two pi r upon T, जैसे आप यहाँ देख रहे हो, ठीक है। नाउ आपको पता है F equal to M V square upon R, तो अभी आप v का वैल्यू आपको मिल गया तो आप v में ये डाल दो, तो आप डिराइव करोगे तो आपको क्या मिलता है, F equal to so and so. अभी आपने यहाँ Kepler's law में देखा था, Kepler's third law में क्या बोला था, constant of proportionality K is equal to the revolution square upon distance cube, है ना। T square is proportional to R cube देखा था हमने। तो जब कांस्टेंट प्रोपोर्शनैलिटी निकालोगे तो आपको आप, क्या मिलता है, T square upon R cube. यहाँ देखिए अगर आप भूल गए हो तो ये देखो, T square upon R cube equal to K. अब यहाँ आप देख रहे हो सेम चीज इधर भी है, तो उसको इन्वर्सली हमने डाल दिया वन अपॉन के, ठीक है। तो आपको अल्टीमेटली ये मिलेगा कि एफ इक्वल टू कॉन्स्टेंट, ये आपको ये पता है, ये आपका constant into one upon R square, ये जो के है, है ना, देखिए R cube upon T square, तो इसी में इन्होंने नीचे के डाल दिया है, but four M pi square upon K is equal to a constant, है ना, इसमें कोई यूनिट नहीं है तो it is a constant, therefore F equal to constant into one upon R square. तो आप कांस्टेंट निकाल के प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल डाल सकते हो, तो आपको क्या मिलता है, F is proportional to the one upon distance R square. जो यहाँ पर हम ये जो क्वेश्चन था कि how did Isaac Newton come to the conclusion that the why did Newton assume inverse square dependence on distance in his law, तो उसका आंसर ये है कि because of this. Okay, so ये आप एक बार आप खुद से एक बार नोटबुक में करके देख लीजिए, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है क्योंकि these are all formula based, आपको फॉर्मूलाज याद होने चाहिए। और याद रखो जहाँ ऐसा यूनिट्स नहीं है जैसे केजी, मीटर, न्यूटन, ये सब यूज नहीं है तो that becomes a constant. Thus Newton concluded that the centripetal force, which is the force acting on the planet and is responsible for its circular motion, must be inversely proportional to the square of the distance between the planet and the sun. Newton identified this force with the force of gravity and hence postulated the inverse square law of gravitation. इस बेसिस में उन्होंने inverse square law of gravitation uh, के बारे में हमें बताया। Okay, the gravitational force is much weaker than other forces in nature. ये जो force है, जो universal law of gravitation का जो force है, this is much weaker than force other forces in nature, but it controls the universe. तो याद रखिए कि ये it's a very important force. और ये भी याद रखो कि ये जो जी है ये यूनिवर्स में किधर भी चेंज नहीं होता, it is the same anywhere. तो कोई भी सम में अगर जी का वैल्यू डालना है, capital G universal gravitational constant, तो you always put six point six seven three into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। आप देख रहे हैं ten to the power minus eleven है, यानी कि वो कितना माइन्यूट है, लेकिन that is also very important, that is a very important force. This is possible because of the huge masses of planets, stars and other uh, constituents of the universe. ठीक है? Is there a gravitational force between two objects kept on a table or between you and your friend sitting next to you? If yes, why don't the two move towards each other? ठीक है, इसमें फ्रिक्शन भी प्ले में आता है, इसलिए हम मूव नहीं करते हैं एक दूसरे को। ठीक है, तो आ, आ, ऐसा है कि कोई भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में there is always a force. Now यहाँ पर एक सॉल्व प्रॉब्लम है, इसको मुझे आपको कराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आप खुद ही सॉल्व सॉल्व एग्जाम्पल से you can just do it yourself. ठीक है, नाउ Assuming the acceleration example to, okay, you must be knowing that the high, अभी ये हाई टाइड लो टाइड के बारे में आप यहाँ देखते हैं। You must be knowing about the high and high and low tides that occur regularly in the sea. आपने तो जाना ही होगा कि हाई टाइड लो टाइड होती रहती है। The level of sea water at any given location along sea shore increases and decreases twice a day. ठीक है, दिन में दो बार ऐसा होता है रेगुलर इंटरवल में। तो high and low tides occur at different times at different places, अलग अलग जगह में अलग अलग टाइम में होता है। तो the level of water in the sea changes. Sea का जो लेवल है वो क्यों क्यों चेंज होता है? Because of the gravitational force exerted by the moon. Moon का जो gravitational force जो एक्सर्ट करता है अर्थ के ऊपर, उसकी वजह से ये वाटर में टाइड में चेंजेस आते हैं। तो water directly below the moon, water directly under the moon gets the gets pulled toward the moon. ठीक है, जब अगर मून इधर होता तो इधर पुल होता था, अभी वो इधर है तो इधर पुल हो रहा है, and the level of water उधर ऊपर हो जाता है और उसके दूसरे साइड में वो कम हो जाता है। ठीक है, कॉजिंग हाई टाइड। तो जहां वो ऊपर आ जाता है वहां पर हाई टाइड हो जाता है। At two places on the earth at 90 degree from the place of high tide the level of water is minimum. तो 90 डिग्री हाई टाइड अगर यहाँ, इससे 90 डिग्री में लो टाइड होगा। ठीक है, तो याद रखो अगर मून इधर है तो उधर हाई टाइड हो जाएगा और जहां उसके 90 डिग्री में आप दूसरी तरफ जाओगे तो उधर लो टाइड हो जाता है। ठीक है, okay, now let's learn about earth's gravitational force. Will the velocity of a stone thrown vertically upward result, uh, remain constant or will it change with time? Hmm? अगर आपने एक स्टोन ऊपर की तरफ फेंका तो उसका वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगा कि चेंज होगा? आपको क्या लगता है कैसे चेंज होगा? Why doesn't the stone keep moving up all the time? Why does it fall down? अगर आपने एक पत्थर ऊपर फेंका तो ऊपर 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 क्यों नहीं जाता रहता है, नीचे क्यों गिर जाता है? हम सबको पता है आंसर इज ग्रेविटी है कि नहीं। तो कितना हाइट वो मैक्सिमम अटेन करेगा ये सब। तो the earth attracts every object, है ना, हमको पता है ग्रेविटी की वजह से सब चीजें नीचे गिरती है, जैसे एप्पल भी नीचे गिरा था, because of the gravitational force. Now the centre of mass of the earth is situated at its centre, है ना, हमारा अर्थ स्फेरिकल है तो उसका सेंटर ऑफ मास किधर है, एकदम सेंटर में है। So the gravitational force on any object, तो क्योंकि अर्थ का जो सेंटर ऑफ मास सेंटर में है तो द gravitational force जो है किसी भी ऑब्जेक्ट में एक्सर्ट करेगा is always directed towards the centre. ठीक है, कहीं से भी ऑब्जेक्ट पर तो वो always it is directed towards the centre of the earth. Because of this the force of this force an object falls vertically downwards. तो earth is a very big place, है ना, तो आप कहीं से भी आप देखोगे तो अगर गिरेगा तो it be falling perpendicular to the surface and towards the centre of the earth. This will always be perpendicular to the, the object will always fall perpendicular down and always towards the center of the earth. ठीक है, याद रखो। Similarly when we throw a stone vertically upwards, this force tries to pull it down and reduce its velocity. तो जैसे अगर आपने स्टोन को ऊपर फेंका तो ये जो gravitational force है ना वो इस स्टोन पे एक्ट कर रही है, ये जो gravitational force, इसकी वजह से ये पत्थर तो ऊपर जा रहा है लेकिन इसके ऊपर डिसेलरेशन होगा, कम, इसका स्पीड कम होता रहेगा क्योंकि अर्थ इसको पुल कर रही है अपनी तरफ। ठीक है, तो स्पीड रिड्यूसेस।
Due to the constant downward pull, the velocity becomes zero after a while. The pull continues to be exerted and the stone starts moving vertically downward towards the center of the earth. ठीक है? Now, according to Newton's, again solved example से अभी आप solve करिए. Answers, questions and answers हम लोग साथ में solve करेंगे. Okay. Now, according to Newton's law of gravitation, every object attracts every other object, है ना? अभी तो हम समझ गए हैं कि यूनिवर्स में कहीं पर भी दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अपने ऊपर एक दूसरे की तरफ खींचते हैं ना. Thus, if the earth attracts an apple towards itself, the apple also attracts the earth towards itself, है ना? ये Newton's third law. हाँ? कैसे? That every object uh, has an equal and opposite reaction. तो uh, earth attracts the apple towards itself and the apple also attracts the earth towards itself. लेकिन apple क्या earth को खींच सकती है? Why then does the apple fall towards the earth but the earth does not move towards the apple? Simple, क्योंकि अर्थ कितनी बड़ी है, एप्पल का क्या साइज है? Can it pull? It cannot. But there is an equal force. Both are attracting each other, but the displacement of the earth is negligible. मतलब इतना ह्यूज चीज है, आप can't even, we cannot even feel the motion of the earth moving around the sun. तो there is no way that we can feel any kind of pull. ठीक है, तो the displace, you can write an answer for this, the displacement of the earth is negligible due to its size. अगर भी earth has moved towards the apple, we can not notice it. The gravitational force due to the earth also acts on the moon, है कि नहीं? अब ये अर्थ है और ये आपका मून है, हुँ? तो ये जो है अर्थ का gravitational force acts on the moon because of which it revolves around the earth, है कि नहीं? The moon and similar situation exist for the artificial satellites. कोई भी, कोई भी जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो हम लोग मून भेजते हैं ऊपर सैटेलाइट्स ना, वो भी इसी प्रिंसिपल में काम करती है, है ना? The earth attracts them towards itself, but unlike the falling apple they do not fall on the earth. ये they don't fall back on the earth. Why? आपने सोचा है कभी मून क्यों नहीं गिर जाता है अर्थ में? क्योंकि ये भी तो उसको पुल कर रहा है, हुँ? और सैटेलाइट जो हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स भेजते हैं हमारे जीपीएस वीपीएस के जो भी पर्पस के लिए भेजते हैं, क्यों वो नहीं गिर जाते हैं? क्यों? This is because of the velocity of the moon and the satellites along their orbits. किस लिए? बिकॉज ऑफ द मून का वेलोसिटी. मून भी एक वेलोसिटी से, ए, हमने Centripetal force देखा था, एक वेलोसिटी से it is constantly moving around the sun, जिसकी वजह से वो नहीं गिरते। इवन ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स भी जो ऑर्बिट में डाले जाते हैं वो बहुत स्पीड में they are rotating around the earth, that is the reason they are not falling. अगर वो वेलोसिटी रुक गई तो it will fall. If this velocity was not that, they would have fallen on the earth. तो याद रखो कि मून में भी वेलोसिटी है और हमारे आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में भी वेलोसिटी है, जिसकी वजह से they are circulating, circling the earth constantly without falling to the earth. Apple was not circling, इसलिए वो गिर गया, है ना। एंड ऑल्सो उसके ऊपर ये, और दूसरी है जी, जितना जो अर्थ का जो gravitational force है, जितना दूर जाता है ऑब्जेक्ट उतना उसके ऊपर कम एक्ट करता है, ठीक है। उसको एस्केप वेलोसिटी कहते हैं, जिसके बारे में हम आई थिंक नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अर्थ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और आगे के बाकी चैप्टर वो करके फिर हम लोग आपके क्वेश्चंस एंड आंसर्स भी करेंगे। ओके, तो आप ये पहले अच्छे से समझ लीजिए कि ये सब क्या है, gravitational force क्या है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation क्या है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट क्या है, ठीक है, और ये जो फॉर्मूलाज है, Kepler's laws क्या है, ये सब याद कर लीजिए। यूनिफॉर्म Circular Motion क्या होता है, ठीक है, जो बेसिक बेसिक फॉर्मूलाज है, फिर T square is proportional to R cube, हाँ, फिर F is proportional to one upon R square, ये सब आपको ध्यान में हमेशा रहना चाहिए, क्योंकि आप जब सम सॉल्व करोगे तो आपको ये बहुत काम आएगा। And this is another important formula, force is equal to gravitation constant M one M two upon D square, या तो force is proportional to M one M two upon D square. इसका मतलब क्या था, हाँ, यूनिवर्सल, अ, जो Force है, ग्रेविटी का Force, दैट, अ, ये एवरी ऑब्जेक्ट, अ, क्या करता है उसका, it is proportional to the mass of the object and the square of the distance between them, कोई भी दो ऑब्जेक्ट इन द यूनिवर्स के बीच में, ठीक है। तो हमने जब प्रोपोर्शनलिटी हटाएँगे तो हम ग्रेविटेशनल कांस्टेंट डालते हैं। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का वैल्यू क्या है, 6.673 into ten to the power minus eleven. Okay, तो इसके साथ में ये part, this is part 1 of your lesson number 1 gravitation. Please study well और please subscribe to this channel. अगर आपको समझ में आ रहा है तो वेरी गुड, और, um, मुझे कमेंट्स में बताओ अगर कुछ समझ में नहीं आया तो I will explain it again. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको बाद में भी बहुत काम आएगा। ओके, तो take care, God bless, I will see you in the next video, next part of this lesson.